तो चलिए आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ gravy वालिarbikesabji, जो कि एकदम से टेस्टी ये बन करके तैयार होगी। घर के बेसिक मसाले से इस सब्ज़ी को बना करके तैयार करेंगे और एक बार अगर आपने इस तरह से बना ली तो यकीन मानिए आप हमेशा ऐसे ही बना करके खाना पसंद करेंगे। एकदम से आसान है इसे बनाना और जल्दी बना करके इसे तैयार भी करेंगे। तो चलिए इस सब्ज़ी को बनाना शुरू करते हैं। तो इसके लिए हमने क्या की है कि यहाँ पर जो अरबी होता है इसका मैंने छिलका हटा ली है और इसको पानी से अच्छे से हमें साफ़ कर लेना है। पानी से मैंने यहाँ पर धो करके साफ़ कर ली है। अब इसको हमें काटना है तो इसके लिए क्या करेंगे कि यहाँ पर मैं लंबाई वाला शेप दे रही हूँ इसको, मतलब लंबा लंबा इसको कट कर रही हूँ। आप चाहें तो यहाँ पर इसे गोल गोल भी काट करके तैयार कर सकते हैं। और काटने से पहले क्या करें कि हाथों में तेल लगा लें, नहीं तो ये क्या होता है कि खुजली जैसा होने लगता है हाथों में। तो पहले यहाँ पर हाथों में तेल लगा लें और इस तरह से मैंने यहाँ पर सारा काट करके तैयार कर ली है। तो इस तरह से मैंने लंबाई में इसको कट की है। अब यहाँ पर क्या करेंगे कि ये कट हो चुका है, तब चलते हैं गैस की तरफ। तो यहाँ पर मैंने पैन रख दी है और पैन में डालेंगे सरसों तेल। आप इसे सरसों तेल में ही बनाएं, जो कि एकदम से टेस्टी बन करके तैयार होगा। तेल जैसे ही लगे गर्म हो चुका है तो ये अरबी इस तरह से हमें डाल देना है और इस अरबी को हमें तेल में अच्छे से भून लेना है, यानी कि फ्राई कर लेना है। आप चाहें तो इसे डीप फ्राई भी कर सकते हैं, लेकिन इस तरह से कम तेल में भी फ्राई करेंगे तो भी टेस्टी ये बन करके तैयार होगा। तो इस तरह से इसमें थोड़ा सा मैंने हल्दी पाउडर डाल दी है और डाल करके और इसको क्या करेंगे कि बढ़िया सा हमें तेल में अच्छे से भून लेना है। तो इस तरह से कलर चेंज होने तक क्या करेंगे कि इस अरबी को तेल में हमें भून लेना है या फिर फ्राई कर लेना है। और इस तरह से क्या होगा कि ये पक भी जाएगा। यहाँ पर हमें अरबी को पका भी लेना है, लगभग आधा यहाँ पर पक जाना चाहिए ये अरबी, तो ढककर भी बना सकते हैं। और यहाँ पर मैंने पेस्ट बनाने के लिए दो मीडियम साइज़ के प्याज और अदरक लहसुन ले ली है। इसको क्या करेंगे कि बिना पानी डाले ही इसका पेस्ट बना करके हमें तैयार कर लेना है। और यहाँ पर अरबी जो है अच्छे से भून भी चुका है तो इसको साइड रख देंगे। और यहाँ पर मैंने दूसरा पैन ले लिया, इसमें भी डाल देंगे तेल। तो सरसों तेल ही मैं यहाँ पर डाल रही हूँ। थोड़ा सा यहाँ पर जीरा डालेंगे और अजवाइन डालेंगे। थोड़ा सा यहाँ पर मैं हींग डाल रही हूँ और इसको थोड़ी देर भून लेंगे। इसके बाद यहाँ पर जो हमने प्याज अदरक लहसुन का पेस्ट बनाई हुई है इसमें डाल देंगे और इस तरह से हमें भुनना है। और यहाँ पर क्या करेंगे कि कुछ मसाले पाउडर डाल देंगे। तो एक चम्मच मैंने डाल दी है हल्दी पाउडर, यहाँ पर डेढ़ चम्मच डाल देंगे धनिया पाउडर, आधा चम्मच डाल देंगे यहाँ पर जीरा पाउडर और इसके बाद एक चौथाई चम्मच डाल देंगे यहाँ पर गरम मसाले का पाउडर। और इसमें डाल देना है हमें स्वाद के अनुसार नमक। इसके बाद डाल देंगे यहाँ पर एक चम्मच सब्जी मसाला और एक चम्मच डाल देंगे यहाँ पर कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। ये तीखा ज़्यादा नहीं होता है, बट इसका कलर जो एकदम से बढ़िया आता है सब्जी में। एक चम्मच डाल दे रही हूँ मैं यहाँ पर चिकन मसाला, जो कि एकदम से सुपर टेस्टी हमारा सब्जी बन कर के तैयार होगा। इन सब मसालों को इस तरह से अच्छे से मिलाएंगे और इसके बाद डालना है हमें इसमें, यहाँ पर मैं हरी मिर्च डाल रही हूँ, तो दो हरी मिर्च को क्या करेंगे इस तरह से लंबा लंबा काट करके मैंने डाल दी है। एक बड़े साइज़ का टमाटर मैंने इसमें डाल दी है। इसमें क्या करेंगे, अच्छे से इस तरह से हमें मिलाना है। इसके बाद मसाले जले नहीं, इसके लिए क्या करेंगे कि जो मिक्सी में मसाला बच गया था थोड़ा सा, इसी में मैंने पानी डाल करके और इसमें डाल दी है, जिससे कि क्या होगा कि ये मसाला जलेगा नहीं और अच्छे से पक करके तैयार भी होगा। इसके बाद ढक्कन लगा देना है हमें और टमाटर गलने तक अच्छे से इस मसाले को हमें अच्छे से पका लेना है। तो थोड़ी देर में चेक करेंगे तो देखिए यहाँ पर टमाटर गल चुका है, मसाले भी अच्छे से यहाँ पर पक चुके हैं। बीच बीच में चेक करके अच्छे से हमें मसाले को भून लेना है, नहीं तो ये मसाला जो है छोड़ेंगे तो जल सकता है, इसलिए इसको हमें बीच बीच में चेक करके अच्छे से मसाले को भून लेना है, पका लेना है। इसके बाद मसाले यहाँ पर भून चुके हैं तो इसमें क्या करेंगे कि डाल देंगे पानी। तो पानी यहाँ पर डाल देंगे और इसके बाद क्या करेंगे कि इस मसाले में हमें उबाल लाना है। तो यहाँ पर उबाल आ चुका है तो इसमें जो हमने यहाँ पर अरबी को भून करके रखी हुई है, फ्राई करके इसमें डाल देना है। सारा अरबी जो है इस तरह से हमें डाल देना है और अरबी जो है यहाँ पर लगभग पक चुका है, बस थोड़ा ही पकाना है। तो यहाँ पर मैं क्या कर रही हूँ कि डाल रही हूँ थोड़ा सा आमचूर पाउडर, जिससे कि एकदम से चटपटा लगे, और थोड़ा सा यहाँ पर गरम मसाले का पाउडर मैंने फिर से डाल दी है, जिससे कि और भी थोड़ा ये टेस्टी बन करके तैयार हो। तो इस तरह से मिक्स करेंगे। अब मिक्स करने के बाद क्या करेंगे कि इसको हमें ढक देना है। ढक करके लगभग इसको हमें 10 मिनट तक अच्छे से पका लेना है, या फिर थोड़ा बहुत भी क्या होगा कि जो अरबी कच्चा रहेगा ये पक जाएगा। तो इस तरह से हमें इसको ढक करके पका लेना है अच्छे से। तो इसको मीडियम फ्लेम पे अच्छे से 10 मिनट तक लगभग हमें पका लेना है। तो 10 मिनट हो चुके हैं। तो देखिए कितना बढ़िया एकदम से हमारा सब्जी बन कर के तैयार हो चुका है। आप ग्रेवी कम ज़्यादा अपने हिसाब से कर सकते हैं, चाहे तो इसको और भी पतला रख सकते हैं। मैंने इसको ज़्यादा पतला नहीं रखी है। और ये जो अरबी है अच्छे से पका है कि नहीं इसको चेक कर लेते हैं। तो देखिए इस तरह से स्पून से दबाएंगे तो काफ़ी अच्छे से ये दब रहा है, यानी कि जो अरबी है कच्चा नहीं है, अच्छे से पक चुका है। अब इसमें डाल देंगे धनिया पत्ता। धनिया पत्ता डालने के बाद इसको मिक्स करेंगे और इसके बाद चाहे तो दो मिनट के लिए ढक देंगे इसको, ताकि ये जो हमने इसमें धनिया पत्ता डाली हुई है थोड़ा सा इसमें पक जाए। तो ये हमारा अरबी का सब्ज़ी जो है एकदम बढ़िया सा पक कर के तैयार हो चुका है। इसको एक बर्तन में निकाल लेंगे। तो देखिए कितना सुपर टेस्टी ये हमारा अरबी का सब्ज़ी बन कर के तैयार हो चुका है। तो कैसी लगी आज की रेसिपी कमेंट करें, अच्छी लगी हो तो लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। Thank you.